Hey family, welcome back to our channel and कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी मटर, हरे मटर के दाल की रेसिपी। और ये निमोना नहीं है, हरे मटर की दाल की रेसिपी है, तो मैं वो आपसे शेयर करती हूँ। फिर मैं आपको इंग्रेडिएंट पहले बता दूँ, फिर मैं आपको प्रोसेस दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक किलो मटर छील करके, और इसमें मैंने सूखी लहसुन ली हुई है। अगर आपके पास हरा लहसुन हो तो आप 50 ग्राम हरा लहसुन, जो पत्ते वाली लहसुन आती है, जैसे स्प्रिंग अनियन आता है वैसे स्प्रिंग गार्लिक भी आती है, तो वो आप यूज कर सकते हैं अगर आपके लोकेलिटी में अवेलेबल हो तो। नहीं तो आप इसी के साथ इस सूखे लहसुन को पीस लेंगे। जब हम इसको भूनेंगे तो ये लहसुन अच्छे से भून जाएगा उसके साथ। तो इसको हम कोर्स टेक्सचर में ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए मैं आपको ग्राइंड करके दिखाती हूँ। एग्जैक्टली ऐसे होना चाहिए, दरदरा पीसा होना चाहिए। फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना है इसको, इसको ग्राइंड रखना है। एक बैच आप थोड़ा सा ज़्यादा पीस सकते हैं ताकि उसके अंदर जो कंसिस्टेंसी है वो अच्छी आए। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि फाइन पेस्ट ना बनाए, दरदरा ही पीसें। बस एक बैच आप थोड़ा सा ज़्यादा बस पीसेंगे। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना ज़्यादा आप पीसेंगे ताकि उसकी कंसिस्टेंसी है वो अच्छी रहे। तो अभी मैं आपको पीस के फिर आगे की चीज़ें दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा मटर ये पीस गया है, तो इसको अब हम भूनेंगे। थोड़ा इसमें मेहनत होता है भूनते टाइम, तो वो तो मेहनत हमें करनी ही पड़ेगी, लेकिन जो रिजल्ट आता है बहुत ही अच्छा आता है। तो देखिए अब हम इसमें तेल ले लेंगे। मैं सरसों के तेल में बना रही हूँ, सरसों के तेल में ही आप बनाइए तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि उसका जो टेस्ट होता है वो बहुत अच्छा होता है। तो मैंने यहाँ पे इतना ही तेल लिया है, मैं कम तेल में बना रही हूँ। आप चाहें तो तेल बढ़ा सकते हैं और भी चाहे तो घटा सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। आप अगर कम में अच्छे से भून पाएँ, लेकिन अगर कम में बनाएंगे तो ज़्यादा सोधा सोधा अच्छा बनता है। और बाकी आपकी चॉइस, आप जितने तेल में बनाना चाहें आप उतने तेल में बना सकते हैं। तो अब ऑयल हमारा स्मोकी हॉट हो गया है, तो इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे हींग। तो मेरा हींग थोड़ा ही है, मैंने डाल दिया सारा बॉटल से ही। और उसके बाद ऐड कर देंगे पिसा हुआ हरा मटर।
तो फ्रेंड्स, हमने इसमें डाल दिया हुआ है और इसको हम निमोना नहीं कहेंगे, ये हरे मटर की दाल है। निमोना इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि निमोना में मसाला जाता है और ये निमोना थोड़ा सा अलग बनता है और ये थोड़ा मीठा रहता है, बहुत ही टेस्टी बनता है और इसके लिए हमें हरा मटर मीठा ही लेना है। जो सॉफ्ट वाली थोड़ी होती है ना, बहुत ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं लेना है, लेकिन हाँ थोड़ा मीठा मटर रहे वही लेना है मटर हमें और बहुत ही टेस्टी बनता है। और अब इसमें मैंने थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है। बहुत ज़्यादा हल्दी ऐड नहीं करेंगे, बस ज़रा सा, क्योंकि हल्दी का कोई इतना कलर आना नहीं है, तो इसीलिए थोड़ा सा बस हल्दी ऐड करके अच्छे से अब इसको भुनेंगे। और जब तक हमारा भुन मटर भुन रहा है तब तक अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने जानने वालों के साथ इसको शेयर कर लीजिए और लाइक कर लीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए अब यहाँ पे हमारा भुन गया है और ये जितना भुनता जाएगा, पहले तो स्टार्टिंग में आपको ये आपस में इकट्ठा होता जाएगा और फिर जितना भुनता जाएगा उतना फिर ये खुलता जाएगा, खुलता जाएगा, खुलता जाएगा इन the sense कि ये भरभरा होता जाएगा, अलग होता जाएगा। तो हमें यहाँ पे मेहनत थोड़ा करना है, तो मेहनत करना पड़ेगा और तभी हमें अच्छा रिजल्ट आएगा। तो इसको ध्यान रखिए कि आपको छोड़ना नहीं है, नहीं तो जल जाएगा और ना ही हाई फ्लेम रखना है, इसको मीडियम फ्लेम पे ही भूनते जाना है और जित भूनते रहिए। और ये बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये भाई यूपी ईस्ट का तो जान है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है। बहुत ज़्यादा लोगों को अभी भी नहीं पता है कि इसका इस मटर का दाल ऐसे भी बनता है। बहुत से लोग इसमें इसको बहुत तरीक़ों से बनाते हैं, लेकिन आप अगर एक बार ये तरीका ट्राई करेंगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। ट्रस्ट मी, आप कहेंगे कि रियली बहुत बहुत डिलीशियस रेसिपी है और आप तारीफ़ ही करेंगे। तो मेरा अब ये भुन गया है, इसमें पहले थोड़ा सा पानी डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लंप ना रहे। तो फिर अपनी ज़रूरत के हिसाब से हम पानी डाल देंगे और इसका कंसिस्टेंसी गाढ़ा ही रहेगा, मतलब थिक ग्रेवी ही रहेगी। और अब पानी डाल करके बॉयल आने दीजिए। बॉयल आने पे इसमें हरा धनिया, हरा लहसुन और मिर्च पीस करके डाल सकते हैं। और मैंने सिर्फ हरा धनिया और हरा मिर्च पीस करके डाला है क्योंकि मेरे पास हरा लहसुन नहीं था। तो मैंने बिगनिंग में ही बताया है कि सूखा लहसुन मैंने साथ में पीस लिया है और वो मटर भूनते समय अच्छे से भुन गया है, उसका रॉ फ्लेवर ख़त्म हो गया है। तो इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका झाग सेटल ना हो जाए। झाग ख़त्म होने तक पकाएंगे तो 10 से 15 मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे। अब देखिए झाग ख़त्म हो गया है और कलर भी चेंज हो गया है, अच्छा कलर आ गया है सब। और इसमें सॉल्ट डाल ले गया था मैंने, जब वो खोल पकना शुरू हुआ था, बॉयल आया था, तभी मैंने सॉल्ट सॉल्ट डाल दिया था। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर सकती हैं। तो अब हमारा ये मटर का दाल बनके तैयार है। तो इसका कॉम्बिनेशन मैं बताती हूँ कि इसको कैसे एंजॉय करेंगे।
देखिए मेरा हरे मटर का दाल तैयार हो गया और इसका डेडली कॉम्बिनेशंस कह सकते हैं कि ये आलू का चोखा, सैलड और चावल। रोटी मैंने नहीं बनाई, आप चाहे तो रोटी खा सकते हैं, लेकिन ये चावल के साथ ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इस और इसमें आप देसी घी डाल के खाएंगे और बटर भी डाल सकते हैं, चॉइसेस आर योर्स। आप क्या प्रेफर करेंगे, देसी घी बटर की बटर, वो आप पे डिपेंड करता है, तो आप डाल के खा सकते हैं। मैं तो कहूँगी आप देसी घी। तो फैमिली, मैंने आपको दिखा दी रेसिपी, तो प्लीज़ ट्राई ये दिस रेसिपी hare matar ki dal. एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन बेल, बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहे मेरे वीडियोज के। और लाइक करिए, शेयर करिए एंड कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको रेसिपी कैसी लगी। And please like, share and subscribe to my channel. Till then bye bye, take care.